शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें कि वो कतल मेरे हाथों से हुआ था सिमय दो। क्या तुम्हारे हाथो खून हाला थी कुछ ऐसे थैं सीमा मेरी जगा अगर फरिष्टा भी होता तो वह भी यही करता मेरे घर में अलवा मेरी मॉसी और मेरे चाचा रहते थे मेरे आनाथ होने के बावजुद मेरी मौसीर मुझे कभी महबाप की कमी मैसूस नहीं होने दी और एक दिन शाम को जपने आफिस से घर लोटा तो मैंने देखा नहीं, छोड़ देगे, नहीं छोड़ देगे मुझे म्हुझें सब भकतएंग, वासन घर बाटेंगे जाएचा जी तोर देगे मुझे की जाएचा जी जाएचिए मैं आपको कहां समझ्ट हताबराव आपकां नहीं आरे हाच आहाद है आमोर्यार तूने बोलकातis लता तकर तकर थाचा भॉज़ हमने हम प्रवार हाँ दोने... खर ईयों न वालोर कि उस ताप जपनिए जगार तरबें जजञे जड़ें, जड़ें जड़ें, जड़ें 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 जो है एए जड़ें जड़ें जाचा जी, ओ! यहाई! यहाई! यह क्या हो गया? माशी, मैं तुरी वालोरी शीरनाती, यह गोली कैसे चल गयी? मैं लो जान बुटके हूँ तो किया नी, माशी. अब हम क्या करें माशी? माशी! अलो, पुलिस, पुलिस मैं सक्चेनल, पुलिस को फोन क्यों कर लिए तुम, पुलिस को फोन करने दे मुझे, अजला, ये रिवाल्वर मुझे दे दे, मैं पुलिस साफ साफ कहे दूंगी, कि तेरे चाचा जी मेरी इजद लोगना चाहते थे, अपनी इजद बचाने में तुम अपने आपको गोली क्यों मारोगी तुम्हारे सिवा, मेरा इस दुनिया में ही को, समझ में नहीं आता क्या करे कहा जाए, किस से मदद मांगे, हाँ, अमर, तू, किसी की भी हेंडराइटिक बहुत अच्छी कॉपी कर सकता है न, तो फेर, चाचा जी के हेंडराइटि किसी को भी तेरे उपर शक नहीं हो, मैं पुलिस को फोन करती हूँ, जा, जाना चल्वी और इस तरह हम लोगों ने मिलकर इस कतल को खुदकशी का नाम दे दिया, मेरे और मेरे मौसी के लावा तिसरी सिर्फ तुम हो, इस पर यह राज खुला है अब तुम्ही बताओ, सिमा, मेरी जगा अगर तुम होती तो तुम क्या करती सिमा, चुप क्यों हूँ तुम्हे नफरत हो गए मस्से सिमा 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 स्थमा सिमा अलो, ACP Chandrapeetis speaking Sir, मैं Inspector Seema बोल रहे हूं हमारा मिशन काम्याब हो गया है अमर ने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है यह सब क्या हो रहा है बिटा पहले तेरे हाथों चाचा जी का खुन फिर यह सलाखे यह मुझब नसीब और मनुज़ वरत का साया है अरे नहीं नहीं मौसी तुम अपने आपको क्यों कोश रही हो यह जो कुछ भी हुआ है मेरे जुर्म के वड़े से थोड़ी हुआ है यह मेरे सच भूलने के वड़े से हुआ है देल का अच्छा हुना विमाग वाले फाइदा उठा ले तुने मेरी हाँ से अपनी जबान बंद रखे लेकिन मैं चुप नहीं रहूँगी मैं दुनिया से चिला चिला कर कहूँगी मैं नहीं मौसी यह जुल मत करना तुम उझपर फासी के तक्ते पक्चल जाने की हिम्मत है मुझ मैं मगर इतनी ताकत नहीं कि मैं कि तुम से पूछी जाने वाले वाकिलों के गंदे और घिरोने सवालों को सुन सकूँ कसम है तुम्हें मेरे सर की तुम इस राज को राजी रखोगी मॉसी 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 वाहरी औरत वाह, क्या रूप दिखाया है तुने, मेरे अमर के साथ इतना बड़ा धोका किया, मेरे बेटे ने तुझे क्या समझा और तु क्या निकली, ज़र क्या जुकाती है, आंके मिला कर बास सुन डायन, आप होश में तो है, मेरे अमर को सजा दिर्वा कर, तु चितने चाहे मैदल चीट ले, लेकिन इस सब्ला की बद्दू आ है तुझे, कि भगवान करे, तेरी गोस्त कभी न बरे, तु आउलाद को तर्से, तब तुझे पता चलेगा, पता चलेगा तुझे, आउलाद का दर्द क्या होता है? हम प्रेस वाले ये जाना चाहते हैं, ये पुलिस वालों को कैसे शक हुआ, ये राम कुमार सक्सेना ने खुदकुशी नहीं की? अच्छा चाहते हैं, एक पल भी ये इसास नहीं हुआ कि ये आदमी जिन्दगी से ये पीमारी जितांगा कर कभी खुदकुशी कर सकता है? अच्छा था, अच्छा रहा था, और अच्छालक उसकी खुदकुशी की खबर सुनने के बाद शक हुआ रहा हमने उसके खदल की तेखिकाश शुरू कर दी हैं, कैसे? हमने एक मन गड़त प्रेम कहानी बनाई, जिसका हीरो रोहित नाम का एक करेक्टर था, जो सीमा से प्यार करता था, और रोहित की मौत की खबर सुनने के बाद, सीमा को सन्मा पहुचा और वो कॉमा में चली रही, अब ये जो सीमा कर रूल है, वो मेरी बेटी इस्पेक्टर सीमा ने किया, और मैंने एक भीकारी घरीब मजबूर बाप कर रोल किया, आपने डॉक्टर कर रोल किया, आप खड़क सिंग बने थे, आपने मेजर कर रोल किया, ये पिसनस गायकवाड बनी थी, और अनवर जो मरे वे रोहित का दोस्त था, अमर सक्सेना ने इस कहानी को मान लिया, और वो सीमा को नई जिन्दगी देने के लिए रोहित बनने को तयार हो लेकिन उस खत का क्या हुआ, जो खुद राम कुमार सक्सेना ने खुदकेशी से पहले लिखा था, वो खत ही था जिसकी बदारत अमरी चान में शुरू हुई, और मेरा शक्त यकीन में उस किसी की सिगनेचर की नकल करवाई, जो इनसान बिना प्रैक्टिस किये किसी की सिगनेचर की खुब बहु नकल कर सकता है, वो अपने चाचा की ज्यादाल हासिल करने के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता है, सेर, इस केस में एहम भूम का निभाने वाली, विस सीमा का इस में अमर के हाथों अपने चाचा का खूल हुआ, तो क्या खलत हुआ, मैं आप से पूछती हूँ, अगर आप अमर की जगह होते और मेरी इस्थ पर बराती, तो जजबात में आकर आप क्या करते, मजा के पुलीस को सब कुछ सच सच बता देता, आपने जर्म का इतराफ करता मंगरा मर ने फरेब किया धोका किया, उसने एक बरे बेह इंसान की लिखाई की नकल की, उसके मर्डर को खुदकुशी साबित किया, और कानून को धोका देकर समाज में इजदार इंसान मर के रहने लगा, तास अ बलड़ी क्राइम, इसा क्रेमिनल वो मुजरम है, उस मुज एक तरकीब है, जिससे मैं अमर को कम असकम फांसी की सजा से तो बचा ही सकता हूँ, कौन से तरकीब वकिर साब, मुझे ऐसे सबूत और ऐसे गवाह कठे करने होंगे, जो ये साबित कर सकें, कि अमर के दमागी हाला ठीक नहीं है, और कतल करते वक्त, वो अपने होश और हव इसे पागल करार दे कर, अदालत में खड़ा कर दिया है, और मैं अमर से कुछ सवाल पूछने की इजाज़त चाहता हूँ, इजाज़त है, हाँ तो अमर, हाँ तो वकिल साब, ये बताओ तुमने अपने चाचा का कतल क्यों किया, ऐसी बात करते हैं आप वकिल साब, चाचा जाचा है, तो पूछता हूँ, ये बताओ दुमने खाट पर दूले के लिए एक साथ शुकते हैं, और दुबारा महले होकर दूभी घड़ पर चले आते हैं, अजरवर और नाला से दुन्या को एक तागा सपग लेवाची येचाँए जाचाः अज़त वकिल साब, क्या आ क्ls另外 ह्प्म कर रहुंगर insecure और मैं पूछता हो अप भूब रहे हैं और आप की कैसी की अनर्वेर है ironically और आपका भी कोई नाड़ा है, जसाब, आप इस नाड़े को देखिए, आपको लगता है कि ये नाड़ा अपने हाथ से अपनी एंडर्वेर का गला घोड़ देगा, ये लोग मुझ पर फुजूल के लगा जा रहे हैं, जसाब, मैं सच कहता हूँ, मैं भगवान की कसम कहा के करने कहता हूँ कि मैंने किसी इंडर्वेर का कतल ने किया है, ये नाड़ा बेखुब एखुब आप एक घटिया किसम की इंडर्वेर हैं, आप लाड़े की जजबात को नहीं समझते हैं, वकिल साब, आप बगवान कर रहे हैं, ये अदालत की तोहीन कर रहे हैं, मिनौड, ये अधालत की तोहीन नहीं है, बलक्ए एक मासूम इनसान की जिंदगी को तबाही से बचाने की कोशिश हो रही है। ये पागल इनसान के लिए कोड की इज़च क्या और कोड की बैज़ची क्या? मैं तो आपसे हर्ज करता हूँ कि ऐसे मासूम इन्सान को मुझरिम कैसे साबित किया यह दोनों पार्टी पागल हो गई है मेरे हिसाब से यह दोनों पार्टी को अंडर्वेर और नाना पहला कर पागल खाले भेज़ेना चाहिए यह दालत तब तक मुल्तवी की जाती है जब तक अमर की दिमागी हाले ठीक नहीं हो जाती है और यह दालत अमर को पागल खाने में रखकर उसका एलाज करने का हुक्म देती है झालत तक मुल्स का झालत अमर को जाती है